दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को हैप्पी होली। रंगों का ये त्यौहार आपके जीवन में भी हर तरह के खुशियों के रंग बिखेरे। आज हम suzlon energy को डिस्कस करने वाले और सुजलॉन के लिए आज क्लोजिंग मार्केट के अंदर बहुत बड़ी बैड न्यूज निकल के आ रही है। suzlon energy को निफ्टी इंडेक्स से बाहर किया गया है और एक तरह से ये देखें तो काफ़ी बड़ी यहाँ पे टेंशन वाली बात है। हो सकता है कि इसका निगेटिव इफेक्ट हमें कल देखने को मिले, क्योंकि आज तो हॉलीडे बाजार में। अब आप देख सकते हो कि भले ही ये बैड न्यूज निकल के आ रही हो, लेकिन कुछ पॉजिटिव खबरें जरूर है जो आने वाले समय में सुजलॉन में तेजी का दौर ला सकते हैं। वैसे सुजलॉन के लिए खराब अब होना क्या है, ऑलरेडी इसकी प्राइस तो बहुत ही नीचे है। जिस सेक्टर में कंपनी काम कर रही है उस सेक्टर में आने वाले समय में बहुत ही ज़बरदस्त तेजी का दौर शुरू होने वाला है और ऐसे में ये प्राइस तो हमें बहुत ही कम लग रही है, क्योंकि स्टॉक इस समय वन डिजिट में है और आपको ये पता होगा कि यह स्टॉक 2008 में थ्री डिजिट में था, यानी 400 के आसपास ट्रेड करने वाला स्टॉक इस समय आपको वन डिजिट में मिल रहा है। तो जो खराब होना था वो हो चुका है। और जिस तरह से सरकार की तरफ से इस सेक्टर को प्रमोट किया जा रहा है, पिछले दिनों जिस तरह से बड़ा बेल आउट पैकेज दिया गया suzlon energy को, यानी जो सारा बैंकों का कर्जा था वो सरकार ने अपनी दो पावर फाइनेंस कंपनियों को सौंप दिया है और इनको एक तरह से काफ़ी बड़ी राहत दी है। यानी एक तो इनका जो इंटरेस्ट रेट था उसको भी कम कर दिया गया, साथ में जो कर्ज चुकाने की सीमा को भी बढ़ा दिया गया। तो चिंता की बात नहीं, और इसीलिए कंपनी लगातार अपने डेट को कम भी कर रही है और जो राइट इशू के माध्यम से इसको पैसे मिले, इसकी वजह से इन्होंने अपने कारोबार को पटरी पर लाने की शुरुआत भी की है। अब सुजलॉन के लिए जो सबसे बड़ी टेंशन तब हुई जब इनके फाउंडर तुलसी तांती जी का देहांत हो गया, लेकिन उनके भाइयों ने कंपनी को संभाला, क्योंकि स्टार्ट से वो भी साथ में ही कंपनी से जुड़े हुए, तो इसीलिए इतनी बड़ी चिंता की बात हुई नहीं। अब यहाँ पे देख सकते हो कि ये एनएसई का जो लेटेस्ट जो स्टेप उठाया गया उसका क्या इफेक्ट देखने को मिलेगा वो हमें देखना होगा। लेकिन जितना डिप में मिले क्या खरीदारी करनी चाहिए, इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले एक महत्वपूर्ण खबर को हम डिस्कस कर लेते हैं। वैसे तो कल भी हमने इस वीडियो को मैं डिस्कस किया था, लेकिन आपको फिर से बताना जरूरी है कि अगर आपको भी राइट इशू के माध्यम से शेयर अलॉट हुए और आपको भी अभी इस समय 50% जो भी आपकी रकम है उसको अदा करना है, तो यहाँ पे डेट आ चुकी है। आप देख सकते हो कि 9 मार्च से इसकी शुरुआत होगी और 23 मार्च तक, यानी 15 दिन का समय दिया गया है, जिसमें आपको ये जो रकम है ये आपको चुका देनी है, जो अभी ढाई रुपीज़ पर शेयर आपको यहाँ पे अमाउंट चुकानी है। और इसके लिए यहाँ पे ऑप्शन भी दिए गए जिसमें आप ऑनलाइन ए एस बी ए जो वेबसाइट पे जाके वहाँ पे कर सकते हैं। इसके अलावा फिजिकल ए एस बी ए के फॉर्म के रूप में भी यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं, या फिर थ्री इन वन अकाउंट के माध्यम से भी कर सकते हैं। और ब्रोकर ऑलरेडी ये सारी सर्विस भी प्रोवाइड कर रहे हैं, वहाँ से भी आप ये अपना अकाउंट है उसके माध्यम से ये अपनी जो रकम है उसको चुका सकते हैं। अब चलते हैं उस बड़ी अपडेट की तरफ जो लेटेस्ट निकल के आ रही है आज ही। यहाँ पे देखते हो एनएसई ने एक बड़ा डिसीजन लिया है।
तो एनएसई ने अदानी ग्रुप के चार शेयरों को निफ्टी अल्फा फिफ्टी इंडेक्स से बाहर कर दिया और यहाँ पे देख सकते हो इसके साथ दूसरे और भी शेयर है जिनको हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो Adani enterprises, Adani green energy limited, Adani transmission और अदानी टोटल गैस अब इस अल्फा निफ्टी का हिस्सा नहीं होंगे। साथ ही अदानी पोर्ट्स और इसके अलावा इस जो इकोनॉमिक जोन है इसके अलावा देखें तो निफ्टी हंड्रेड और अल्फा थर्टी इंडेक्स से भी बाहर कर दिया गया है। इसके अलावा कुल चौदह ऐसे स्टॉक है जिनको निफ्टी अल्फा इंडेक्स से बाहर किया गया है। तो ये अदानी ग्रुप के शेयरों के अलावा जो दूसरे शेयर है उसमें आप देख सकते हो Aditya Birla fashion and retail, इसको भी बाहर किया गया। इसके अलावा एंजल वन ब्रोकिंग फर्म को भी यहाँ पे अल्फा निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स से बाहर किया गया। इसके अलावा अगर आप देखें तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा Gujarat Narmada valley fertilizers company, page three industries और इसके अलावा suzlon energy शामिल है। तो यहाँ पे देख सकते हो suzlon energy को भी यहाँ पे अल्फा फिफ्टी इंडेक्स से बाहर कर दिया गया है और ये काफ़ी बड़ी बैड न्यूज़ है suzlon energy के लिए। तो यहाँ पे देखते हो अल्फा फिफ्टी इंडेक्स से जो चौदह शेयर हटाए गए उनकी जगह पे आदित्य बिरला कैपिटल, इसके अलावा Apollo tyres, bank of India, इसके अलावा भेल, Britannia industries, IDFC first bank, Jindal steel and power, L N T finance, इसके अलावा एम एन फाइनेंस सर्विस, इसके अलावा देखें तो MRF, power finance corporation, Punjab national bank, Siemens और जाइडस लाइफ साइंसेज, इनको अब जगह दे दी गई है। तो ये तो आप समझ ही सकते हो कि सुजलॉन के लिए ये काफ़ी बड़ा झटका है जब इनको अल्फा निफ्टी फिफ्टी से बाहर कर दिया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हो अदानी ग्रुप के शेयरों के साथ में सुजलॉन को भी बड़ा झटका लगा है, लेकिन यहाँ पे चिंता करने की बात नहीं है क्योंकि suzlon energy ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा डिस्काउंट में इस समय मिल रहा है, करेक्शन काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। आपको ये पता ही होगा कि स्टॉक थर्टीन तक जाके जाके आया था और इस समय जब बाजार ऊपर है स्टॉक नीचे है तो आने वाले समय थोड़ी सी गिरावट जरूर होगी, लेकिन जितना डिप में मिले ये तो खरीदारी का ही मौका बनता है। क्योंकि एक बड़ी अपडेट जो निकल के आ रही है, ग्रीन हाइड्रोजन जो है वो इंडिया को सुपर पावर बनाएगा, यानी क्योंकि जो ग्रीन हाइड्रोजन मिशन है यह इंडिया को विश्व गुरु बनाएगा। और इसके लिए आप समझ सकते हो कि सोलर एनर्जी और विंड एनर्जी दोनों ही इसके मुख्य स्रोत है, क्योंकि विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी के माध्यम से ही ग्रीन हाइड्रोजन का निर्माण हो सकता है। और आप समझ सकते हो, और इसीलिए सरकार ने 19,700 रुपीज़ का यहाँ पे national green hydrogen mission launch किया है। और आप देख सकते हो कि इस सेक्टर को बहुत सारी संभावना बन रही है और इस बार सरकार ने थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का जो निवेश है वो यहाँ पे इस बजट के माध्यम से ग्रीन एनर्जी के सेक्टर के लिए भी अलग से किया हुआ है। तो इसमें बहुत सारे पोटेंशियल है और आप समझ सकते हो कि आने वाले समय में बहुत ज़बरदस्त तेज़ी का दौर शुरू होगा। विश्व के काफ़ी बड़े-बड़े देश हैं जो इस समय इंडिया में निवेश करेंगे और ऐसे में जितनी कंपनियां पुरानी है वो इस समय तेज़ी से अपने कारोबार को बढ़ाती हुई दिखाई देगी, जिसमें suzlon energy मुख्य कंपनी है जो विंड एनर्जी सेक्टर में इंडिया की नंबर वन कंपनी है। इसके अलावा पिछले पाँच छः साल से कंपनी सोलर एनर्जी के प्रोजेक्ट भी शुरू कर चुकी है, यानी दोनों ही सेक्टर में कंपनी सक्रिय है और बहुत तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ा रही है। तो यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। ईआईपी जो एक ग्लोबल कंपनी है इन्वेस्टमेंट फर्म, इसके अलावा विविड जो इंडियन कंपनी है, दोनों मिलकर रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोजेक्ट इंडिया में करने जा रही है। यहाँ पे देख सकते हो 500 मेगावाट के ऑनशोर विंड फार्म्स लगाए जाने वाले हैं तो ये आप समझ सकते हैं इसमें बहुत बड़ी यहाँ पे देखें तो मास्टरी है suzlon energy की। तो ये कंपनियाँ जो प्रोजेक्ट लगा रही है, इसका सर्विस मेंटेनेंस का या फिर इनके लिए विंड टर्बाइन का निर्माण का काम सुजलॉन को मिल सकता है, क्योंकि इससे पहले भी आदित्य बिरला ग्रुप हो या फिर अंबानी ग्रुप हो या अदानी ग्रुप हो, जितने भी बड़े बड़े ग्रुप है वो ऑलरेडी इनको प्रोजेक्ट दे ही रहे, सुजलॉन को लगातार काम मिल रहा है। और ऐसे में समझ सकते हो सुजलॉन के लिए काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी निकल के आ रही है। जितनी कंपनी आएगी कारोबार सुजलॉन का बढ़ता हुआ आपको दिखाई देगा। और हमने देखा भी है क्वार्टर थ्री में बहुत ही बेहतरीन आंकड़े देखिए और जल्दी ही क्वार्टर फोर हमारे सामने होगा। मुझे लग रहा है क्वार्टर फोर भी इस बार बेहतर रहेगा सुजलॉन का, और उसके बाद में तेजी जरूर आएगी और गिरावट अब लिमिटेड रह गई है। यहाँ पे यहाँ पे एक बड़ी अपडेट पंजाब से निकल के भी आ रही है। पंजाब गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि अपने यहाँ पे यानी पंजाब के अंदर वो ग्रीन एनर्जी के नए प्रोजेक्ट लगाएंगे, यानी 2227.12 मेगावाट के कैपेसिटी के रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोजेक्ट यहाँ पे लगाए जाएंगे, यानी जो उनकी टोटल इंस्टॉल कैपेसिटी है उसका 16% होगा। तो फिलहाल पंजाब जो गवर्नमेंट है वो इस समय जीरो एमिशन कार्बन पॉलिसी पे आगे बढ़ रहे हैं। आने वाले समय में काफ़ी ज़्यादा प्रोजेक्ट वहाँ पे आने वाले हैं। तो जिस तरह से लगातार सोलर प्रोजेक्ट हो या फिर विंड के प्रोजेक्ट हो पंजाब में भी लगाए जाएंगे, उसका बेनिफिट आते हुए समय में सुजलॉन को देखने को मिल सकता है। इसके अलावा देखें तो रिसेंटली आप देखें तो आंध्र प्रदेश में भी हमने देखा है कि जो ग्लोबल समिट हुआ उसमें काफ़ी निवेश की संभावना बनी है। विंड एनर्जी के लिए भी काफ़ी अपॉर्चुनिटी निकल के आए, जब अदानी ग्रुप और अंबानी ग्रुप ने भी वहाँ पे नए निवेश की वहाँ पे अनाउंसमेंट की और काफ़ी दूसरी कंपनियां भी जो निवेश कर रही है। तो ये एक तरह से अब इस समय जो मौका निकल कर आया, इससे पहले मध्य प्रदेश में ग्लोबल समिट हुआ, यूपी में हुआ, तो वहाँ से भी बहुत सारे प्रोजेक्ट की अनाउंसमेंट हुई है। और ऐसे में जो कंपनी इंडिया की सबसे पुरानी कंपनी है, जो हर तरह की लाइफ टाइम सर्विस भी प्रोवाइड करती है, उसके लिए तो बहुत सारे मौके निकल के आए। इसके अलावा सरकार ने गुजरात और तमिलनाडु के लिए विंड्स के यहाँ पे बीड भी लाने की यहाँ पे अनाउंसमेंट की है, उसका फ़ायदा भी देखने को मिल सकता है। तो ऐसे में जब इतनी सारी अपॉर्चुनिटी है तो क्यों आपको डरना है, सुजलॉन में क्यों ना निवेश किया जाए कुछ समय के लिए। आप इसको 3 से 5 साल के लिए होल्ड कर सकते हैं। अब एक बड़ी अपडेट गुजरात से निकल के आ रही है। यहाँ पे देख सकते हो कि स्टरलाइट पावर जो है अनाउंस कर चुकी है ग्रीन कॉरिडोर बनाने के लिए, और आप देख सकते हैं इसमें करीब 2024 के बीच का एक बड़ा इन्वेस्टमेंट होगा। ये जो प्रोजेक्ट बनेगा वडोदरा से होगा। तो कुल मिला के जिस तरह से काफ़ी प्रोजेक्ट निकल के आ रहा है, सुजलॉन ऑलरेडी पहले से गुजरात में सक्रिय भी है, तो उसका फ़ायदा सुजलॉन को देखने को मिल सकता है। जितने प्रोजेक्ट आ रहे हैं उसमें आपको आने वाले इसमें सुजलॉन को बेनिफिट देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो जैसे कि इसमें करेक्शन काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, पिछले एक साल में देखें तो स्टॉक में कोई तेज़ी बनी नहीं है, और इसीलिए कह सकता हूँ कि आने वाले इसमें एक तेज़ी का दौर शुरू होगा। इसमें अगर आप देखें इसके पिछले 10 साल की परफॉर्मेंस तो आपको दिखाई देगा कि सबसे शानदार पीरियड इसी समय आपको दिखाई देगा सुजलॉन में। आप देख सकते हो इसके 10 साल के हिसाब से इसका सेल्स माइनस इलेवन परसेंट था और इसी वजह से इसकी प्राइस आपको गिरते हुए दिखाई दी। 5 ईयर के हिसाब से इसका सेल्स माइनस ट्वेल्व परसेंट डाउन था, तो लगातार सेल गिर रहा था। लेकिन 3 ईयर के हिसाब से आप देख सकते हो सेल्स 9% पॉजिटिव हो गया और इस टीटीएम ये 29% पॉजिटिव हो गया, यानी पिछले 10 साल में सबसे शानदार सेल आपको सुजलॉन का इस समय दिखाई देगा।
अगर प्रॉफिट की भी बात करें कंपनी की तो टेन ईयर के हिसाब से सिक्स परसेंट आपको प्रॉफिट पॉजिटिव दिखाई देगा और थ्री ईयर के हिसाब से ट्वेंटी फाइव परसेंट पॉजिटिव था, लेकिन इस टी फोर्टी परसेंट पॉजिटिव है। तो सेल्स और प्रॉफिट दोनों ही पिछले दस साल में सबसे शानदार मोड़ पे आ चुके हैं और ऐसे में लग रहा है कि यहाँ पे तेजी का दौर शुरू होगा। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का लेके इस समय आप सुजलॉन में निवेश कर सकते हैं और इस मौके का फायदा उठा सकते हैं। कल हो सकता है कि गिरावट हो क्योंकि इसको अल्फा निफ्टी फिफ्टी से बाहर किया गया, उसका असर देखने को मिल सकता है, लेकिन आने वाले समय फिर से एक तेजी का दौर जरूर शुरू होगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank.